अस्सलामुअलैकुम everyone, welcome back to my youtube channel. मैं हूं नाज़ और आप देख रहे हैं आपका अपना channel unique design by Naaz. Friends, आज की इस वीडियो में हम ledies shirt ki Cutting and Stiching लेकर आए हैं। इंशाअल्लाह ताला ये वीडियो आपके लिए काफ़ी यूज़फुल होने वाला है। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर जैम कॉटन फैब्रिक लिया है जो कि दो मीटर है। आप कोई सा भी फैब्रिक यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले तो आपको कपड़े को इस तरीके से फोल्ड कर कर रख लेना है। मैंने यहाँ पर लगभग एक मीटर के लगभग मैंने कपड़ा लिया है, बट आप दो मीटर लें, बिल्कुल ठीक ठाक आपकी जो शर्ट है वो बनकर रेडी हो जाएगी, ठीक है। तो इस तरीके से देखिए, सबसे पहले तो कपड़े को ओपन कर लेना है आपको और फोल्ड कर कर ऐसे रख लेना है, ठीक। तो इस तरीके से मैंने कपड़े को फोल्ड कर लिया है। आप अपने हिसाब से कपड़े को फोल्ड कर लें, जितने की भी आपको ज़रूरत है, एक्स्ट्रा ही फोल्ड कीजिएगा, ठीक है। अब आपको क्या करना है, सबसे पहले तो मैं कपड़े को यहाँ से सीधा कर लूँगी। जो भी आड़ा तिरछा होगा कपड़ा तो वो सीधा हो जाएगा। तो इस तरीके से सीधा करने के बाद अब आपको लेंथ नाप लेनी है, जितनी भी आपकी लेंथ है उतनी ले लीजिए। तो यहाँ पर जैसे कि अट्ठाईस इंच की मैं लेंथ रख रही हूँ, मैं थोड़ा इसको नीचा ही बना रही हूँ, ज़्यादा शॉर्ट में नहीं बना रही हूँ मैं। और उसमें मैंने एक इंच एक्स्ट्रा ले लिया है फोल्डिंग के लिए, जो कि हमारे फोल्डिंग में जाएगा, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर देखिए जो बंद वाली साइड है तो ये फंटी मैंने ले ली है, तो इसी के हिसाब से मैं लाइन ये खींच दूँगी यहाँ पर, क्योंकि ये लगभग दो इंच चौड़ी होगी हमारी जो फंटी है, ठीक है। तो ये मैंने फोल्डिंग के लिए लिया है, जो हमारे काज वाली पट्टी आती है तो उसके लिए मैंने ये एक्स्ट्रा ले लिया है। और इसको आप इस तरीके से फोल्ड कर कर रख लीजिएगा, ठीक है। जितना भी आपने निशान लगाया है आप सारे निशान आपको यहाँ से लगाने हैं। तो जैसे कि तीरा मैं यहाँ पर ले रही हूँ सिक्स एंड हाफ इंच जितना है उससे एक इंच एक्स्ट्रा ही लीजिए। और मैंने यहाँ पर आर्म होल ले लिए सेवन इंच के और यहाँ से आधा लेना है आपको। और उसके बाद यहाँ से देखिए इस तरीके से फ्रंट एंड बैक का ये निशान हम लगाएंगे, ठीक है। तो कुर्ती जैसे ही नॉर्मल ही कटिंग करेंगे हम, कोई भी इसमें तीरा वीरा नहीं लगा रहे हैं, ठीक है। नॉर्मल से हम एक शर्ट कटिंग कर रहे हैं, बस एक शर्ट का लुक दे रहे हैं हम। आप जितनी भी चेस्ट है वो ले लीजिए और चेस्ट जितनी भी है उसमें दो इंच एक्स्ट्रा कर लीजिए लूजिंग के लिए। आपको लूज़ पहनना है या फिर फिटिंग में पहननी है, आप अपने अकॉर्डिंग निशान लगाइएगा। अब जितने आपने चाक रखे हैं तो तेरह पर रख लिए, तेरह का मैंने हाफ कर लिया, तो ये पेट पर हम निशान लगाएंगे जितना है। और यहाँ पर कमर ले लीजिए, तो जैसे सत्रह है, सत्रह में मैं दो इंच एक्स्ट्रा कर रही हूँ, यानी कि मैं यहाँ पर उन्नीस इंच कर दूँगी, ठीक है। तो जितनी भी आपकी फिटिंग है बस उससे दो इंच आप एक्स्ट्रा ले लीजिए, ऐड कर लीजिए दो इंच, ठीक है। अब देखिए सारे निशान अच्छे से ही हो चुके हैं। अब सेफ फंटी से आप अच्छे सा शेप दे दें यहाँ पर कुर्ती के। जैसे ही मैंने आपको बोला है कि मैं कटिंग कर रही हूँ, और उसमें आपको एक इंच और एक्स्ट्रा ले ले, ले लेना है। अगर मान लीजिए ये आपके टाइट है या फिर कुछ भी है तो आप आगे निशान लगा सकते हो। उसके बाद ये तिरछा निशान आप इस तरीके से लगा लीजिएगा, ठीक है।
क्योंकि ये हम जो शर्ट है वो नीचे बना रहे हैं तो फिर अगर हम बिल्कुल फिटिंग में लेंगे तो फंस जाएगी वो कमर पर, ठीक है। तो इसीलिए मैं यहाँ पर जो है ए लाइन में मैंने कटिंग कर ली है। अब यहाँ से आप अच्छा सा इस तरीके से शेप दे दें, ठीक है। तो शर्ट जैसा ही आपको शेप देना है, जैसे कि हम एस बनाते हैं ना, तो एस आप बना लीजिए, देखिए इस तरीके से। ऐसे अगर आपने शेप दे लिया है तब काफ़ी अच्छी बात है। अगर एक बार में नहीं आता है तो आप बार बार ये निशान लगाएं, आ जाएगा, ठीक है। तो ये मैं अच्छा सा शेप यहाँ पर दे रही हूँ, डार्क कर देती हूँ ताकि आपको अच्छे से नज़र आए। तो हमने एक एस जैसा बना दिया है, ठीक है, एस लेटर होता है ना, वही वाला। अब आपने क्या करना है, यहाँ पर निशान लगाना है नेक का। तो ढाई इंच मैंने चौड़ाई ले ली है और ढाई इंच ही हमने लंबाई ली है, ठीक है। तो अगर आप यहाँ से तीरा गिराना चाहते हो तो गिरा सकते हो, लेकिन मैं नहीं गिरा रही हूँ इसको, बिल्कुल सेम मतलब एक सिंपल तरीके से हम इसको कटिंग करेंगे, ठीक है। अब ये सारे निशान जो हमने लगाए हैं इन्हीं पर आपको अच्छे से कटिंग कर लेना है। तो जितने भी बाहर के निशान हैं उन निशानों पर आप कटिंग कीजिएगा। आप अगर इसमें फ़िटिंग पहनना चाहते हो इस वाले शर्ट में तो आप फिटिंग भी कर सकते हो, लूज़ करना चाहते हो तो लूज़ भी कर सकते हो। काफ़ी कपड़ा हमने एक्स्ट्रा लिया हुआ है, जितनी हमारी फिटिंग है हमने उससे भी दो इंच एक्स्ट्रा लिया है और उसके बाद भी हमने आधा इंच और एक्स्ट्रा ले लिया है, जैसे कि आप देख सकते हो, ठीक है। तो इस तरीके से हमने ये कटिंग कर लिया है। अभी आपको ये खोलना नहीं है, ठीक है, इसको ऐसे ही रख देना है। अब दूसरा पार्ट आपको ले लेना है, तो हम बैक पार्ट कटिंग करेंगे। तो बैक के लिए अच्छे से कपड़ा फोल्ड कर कर रख लें और ये दोबारा ऐसे ही फोल्ड कर दीजिएगा, ठीक है। फोल्ड करके ही रखेंगे क्योंकि बैक साइड में हमें इतनी ज़रूरत नहीं पड़ती है, काज या पट्टी की हमें ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो ये फोल्ड कर कर ही आप रखिएगा और उसके बाद बैक पार्ट इसी के अकॉर्डिंग हम कट कर लेंगे, ठीक है। अब आपको देखना है कि फ्रंट पार्ट हमारा हल्का सा ऊंचा है। अब आप बैक पार्ट अगर नीचा करना चाहते हो तो आप कर सकते हो। यहाँ से मैं और अच्छा शेप देना चाह रही हूँ इसे, तो मैं यहाँ से ये कटिंग कर दूँगी, ठीक है, इस तरीके से। तो और अच्छा ये आ गया है। तो अब आपको देखना है बैक पार्ट आपको इसके अगर नीचा रखना है तो अब आप इससे भी नीचा रख सकते हो, ठीक है। बाकी के सेम निशान इसी तरीके से कटिंग करना है, बट यहाँ से आपको अगर जितना भी नीचा चाहिए होगा तो उतना आप नीचा कर सकते हो। जैसे कि यहाँ ये आ गया है हमारा तीस इंच, तो मैं इसमें एक इकतीस यानी कि एक इंच बढ़ा रही हूँ मैं, ठीक है, ज़्यादा नहीं बढ़ा रही हूँ, आप इससे ज़्यादा भी बढ़ा सकते हो। और बिल्कुल इसी के अकॉर्डिंग ऐसे कटिंग कर दीजिएगा। यहाँ से मिलाकर आपको रखना है और साइड से आपको नीचा कर देना है, ठीक है। अब इसी के अकॉर्डिंग आपको ये सारे निशान अच्छे से कटिंग कर लेने हैं। काफ़ी अच्छे से आप कटिंग सीख सकते हो इसकी। अगर आपको वीडियो को स्लो कर कर देखना है तो आप स्लो भी कर सकते हो। बिल्कुल इन्हीं निशानों पर अच्छे से आपको कटिंग करना है और यहाँ से देखना है आपको मिला देना है, ठीक है। तो ऐसे देखिए इतना नीचा हमने शर्ट नीचे से मतलब पीछे की साइड से हमने बड़ा कर लिया है।
ये ऐसे रहने वाला है, ठीक है। अब आपको क्या करना है, स्लीव्स कटिंग करना है, तो स्लीव्स आप कटिंग कर सकते हो। तो नॉर्मल सी मैं स्लीव्स यहाँ पर कटिंग करूँगी, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर देखिए स्लीव्स को कटिंग कर लिया है और जो भी जॉइंट यहाँ पर आने थे मैंने लगा लिए हैं, ठीक है। तो इस तरीके से बस सिंपल से ही हमने ये स्लीव्स कटिंग की है। आप दो मीटर अगर कपड़ा लेते हो तो इस तरीके से जॉइंट नहीं आएंगे स्लीव्स में, और मैंने ये हाफ स्लीव्स ली है, ठीक है। अब आपको क्या करना है, शर्ट का आपको फ्रंट पार्ट साइड से साइड से रख देना है और बैक पार्ट आपको ले लेना है। और इसमें देखिए आपको फ्रंट पार्ट के आर्म होल है वो कटिंग करने हैं, यानी कि एक कुर्ती जैसी ही है ये, बट हम इसको शर्ट वाला लुक दे रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ से देखिए आर्म होल हमने ये कटिंग कर लिए हैं। अब आपको कर, क्या करना है, इसको ओपन कर लेना है। ये हिस्सा जो बंद है ना, इसको ओपन कर लेना है इस तरीके से। तो ये ओपन होने के बाद अब आपको क्या करना है, यहाँ से कट्स आपको लगा देने हैं ताकि इजी रहे कि यहाँ से हम फोल्ड करेंगे अपनी पट्टियों को, ठीक है। तो इस तरीके से अब अपने क्या करना है, खोल करके रख देना है शर्ट के दोनों हिस्से। अब देखना है कौन सी हमारी काज वाली पट्टी रहेगी और कौन सी हमारी बटन वाली पट्टी रहेगी, तो उसी के हिसाब से हमें ये फोल्ड करना है। जो बटन वाली पट्टी है उसको हम बारीक फोल्ड करेंगे इस तरीके से, और जो हमारी काज वाली पट्टी रहेगी उसको हम चौड़ा पूरा जो हमारा चौक का निशान है उसी के हिसाब से हम ये कटिंग कर दें, यानी कि फोल्ड कर देंगे, ठीक है। तब ये इसके ऊपर इस तरीके से आ जाएगा। तो हमें इसमें एक्स्ट्रा कपड़े की भी ज़रूरत नहीं पड़ने वाली है, काफ़ी इजी से हम ये फोल्ड कर सकते हैं। अब मैंने ये बारीक वाली जो है साइड ले ली है, तो इसको हम जो बारीक फोल्ड करेंगे इस पर हमारा बटन आएगा। इसमें एक बात है, अगर आप इस तरीके से कटिंग करते हो, शर्ट की कटिंग ऐसे ही होती है, बट हम फिर भी उसमें जो है एक्स्ट्रा पट्टी लगाकर फोल्ड करते हैं। कांच वाली पट्टी अलग होती है जो हम बुकरम लगाते हैं, पेस्टिंग पेपर लगाते हैं, बट इसको आप ऐसे ही हल्का सा फोल्ड कर दोगे तो फिर आप इजीली शर्ट को बना सकते हो कम कपड़े में भी। आप यकीन नहीं करेंगे, मैंने यहाँ पर एक मीटर कपड़े में बनाया है। और अगर आपको पूरा शर्ट बनाना है अच्छे से, स्लीव्स में कप वगैरह लगाने हैं या तीरा लगाना है, तब आप दो मीटर कपड़ा ले लीजिएगा, ठीक है। अब देखिए आपको क्या करना है, ये मैंने फोल्ड कर लिया है, बारीक वाली साइड हो गई है। अब हम ये देखिए कांच वाली ये पट्टी फोल्ड करेंगे, ठीक है। तो जितना चौक का निशान है वहीं से आपको फोल्ड कर लेना है। तो इसको हम चौड़ा फोल्ड कर रहे हैं ताकि इसमें हम काज बना सकें। आप इसमें अगर पेस्टिंग लगाना चाहते हो तो आप लगा सकते हो। पहले भी मैंने शर्ट की कटिंग काफ़ी अच्छे से बताई हुई है, उसमें हमने कांच पट्टी भी लगाकर आपको दिखाई है कि पेस्टिंग पेपर किस तरीके से लगाया जाता है। आपको लास्ट में स्क्रीन पर वो वीडियो दिख जाएगा, आप टच कर कर उसको देख सकते हो, या फिर डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, उससे भी काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी आपको शर्ट बनाने में, ठीक है। तो इस तरीके से चौड़ी वाली पट्टी मैंने फोल्ड कर दी है, ठीक है। सारी पट्टियों को आपको ऐसे ही फोल्ड कर लेना है।
बाकी की बची हुई पट्टी भी आपको अच्छे से फोल्ड करना है और उसके बाद यहाँ पर जो है आप प्रेस कर लें। अगर आप कन्नी वाली साइड लेते हो तो काफ़ी इजीली ये फोल्ड हो जाता है। काफ़ी कपड़ा अगर ऐसा होता है कि वो खींचना होता है, यानी कि खिंचता है तो फोल्ड नहीं हो पाता है, ठीक है। तो आप कन्नी वाली साइड से ही फोल्ड कीजिएगा इसको। अब देखिए मैंने ऐसे ये दोनों पार्ट अच्छे से फोल्ड कर कर रख लिए हैं। अब देखिए ये इसके ऊपर ऐसे आ जाएगा, ठीक है। यहाँ से जहाँ कट लगा हुआ है ना, कट पर आपको इस तरीके से ये वाला पार्ट इसके ऊपर ऐसे रख देना है, बिल्कुल परफेक्ट आएगा, ठीक है। अब यहाँ पर मैं कच्चा कर दूँगी, सुई से मैं यहाँ पर कच्चा करूँगी ताकि ये अच्छे से यहाँ पर रुक जाए और हम सारी फिटिंग वगैरह अच्छे से कर सकें, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर कच्चा कर लिया है, सुई से बड़े-बड़े टाँके मैंने यहाँ पर लगा दिए हैं। अब आपको क्या करना है, इसको फोल्ड करना है अगेन और उसके बाद यहाँ पर हमें नेक का निशान कटिंग करना है। मैं इसमें कॉलर लगाऊंगी, तो कॉलर के लिए हमें नेक कटिंग करना है अच्छे से। पहले तो इसको फोल्ड कर कर आपको रख लेना है, सेट कर लें अच्छे से। तो अभी आपको देखिए जो निशान नज़र आ रहे हैं वो आप कटिंग कर लें। जैसे कि मैंने यहाँ से ढाई लिया था तो ढाई ही आ रहा है और लेंथ हमने थ्री ढाई ली थी तो ढाई आपको लेनी है, ठीक है। अब इस तरीके से आपको ये इन्हीं निशानों पर कटिंग कर देना है। देखिए अब ये पट्टी है वो भी कट जाएगी, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, इस तरीके से ये आ जाएगा, ठीक है। और बाकी के हम कॉलर्स में लगा देंगे। अब आपको क्या करना है, बैक पार्ट लेना है और बैक पार्ट भी आपको जोड़ना है। तो बैक पार्ट में आपको करना क्या है, सबसे पहले तो यहाँ से तीरा कटिंग करना है। हमें हाला कटिंग करते हैं तो यहाँ पर ढाई इंच की चौड़ाई लेनी है और एक इंच का आपको मतलब नेक की लंबाई रखनी है, हाला ये कटिंग हो जाता है, ठीक है। अब ये हाला कटिंग होने के बाद ये हम जो है जोड़ देंगे शोल्डर अपने इस तरीके से। तो जो स्लीव्स वाली साइड है उधर से बराबर होना चाहिए, ठीक है, उधर से ही रखकर हम इसको सिलेंगे। तो देखिए इधर से मैं बराबर करूँगी, ठीक है, इधर से बराबर होना चाहिए स्लीव्स वाली साइड से, और नेक वाली साइड अगर बराबर नहीं आती है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। तो इस तरीके से आपने डबल सिलाई यहाँ पर लगा लेनी है। जैसे कि हम नॉर्मल शोल्डर यहाँ पर ज्वाइंट करते हैं तो उसी तरीके से शोल्डर आपको ज्वाइंट करनी है। दूसरी साइड से भी ऐसे ही देखिए इधर से मैं बराबर कर रही हूँ और इधर से इस तरीके से सिल रही हूँ। तो ये स्लीव्स वाली जो साइड है वो अगर आप बराबर रखते हो तो ईजी रहता है। इस तरीके से डबल सिलाई लगा दी है। अब आपको क्या करना है, जो फिटिंग है इसमें वो आपको लगा लेनी है, ठीक है, क्योंकि फिटिंग तो हम किनारे पर ही लगाएंगे। अब इसको अच्छे से सेट कर कर आपको रख लेना है और ये निशान आपको दिख रहा है बिल्कुल इसी पर आपको यहाँ पर सिलाई कर देनी है, ठीक है। काफ़ी ज़्यादा इजी है, आप इस तरीके से यहाँ से सिलाई ऐसे लगा सकते हो दोनों साइड, ठीक है। तो मैंने अभी सिलाई लगा ली है और ये देखिए दोनों साइड अच्छे से सिलाई लगा ली है, ठीक है। अब इसको आपको सीधा कर लेना है, मैं सीधा कर कर इसको दिखाती हूँ।
इस तरीके से अगर पट्टी को आप कच्चा कर कर रख लेते हो तब फिटिंग भी काफ़ी अच्छी आती है। तो ऐसे मैंने ये रख लिया है। अब आपको क्या करना है, इसमें हम कॉलर, लेकिन उससे पहले मैं आपको बताऊँ, यहाँ आपको ये बॉटम फोल्ड करना होगा, ठीक है।
तो कॉलर सबसे पहले हम लगाएँगे।
तो बॉटम हम बाद में फोल्ड करेंगे। यहाँ से देखिए ये वाला बॉटम हम बाद में फोल्ड कर कर आपको दिखाएंगे, लेकिन उससे पहले आप कॉलर जो है तैयार कर करके रख लेंगे, उसके बाद काफ़ी इजी हो जाएगा। हम अब जो मैंने कच्चा किया था वो आपको धागा खींच देना है पकड़कर, और उसके बाद कॉलर यहाँ से नाप लेना है। तो जैसे कि इस तरीके से फोल्ड कर कर रखना है और ऐसे नाप लेंगे। तो देखिए एट इंच आ रहा है, यानी कि सोलह इंच का कॉलर हमें तैयार यहाँ पर चाहिए होगा। तो मैंने बुकरम ले लिया है। अब सबसे पहले आपको क्या करना है, सोलह इंच का आ रहा है तो हम देखिए सोलह इंच यहाँ पर देखिए बिल्कुल परफेक्ट है। और जो हमारे कॉलर की चौड़ाई है वो मैं रख रही हूँ यहाँ पर एक इंच, तो दोनों साइड एक इंच का निशान लगा लें और उसके बाद ये फंटी से बिल्कुल सीधा कर दें इन निशानों को। अब इन्हीं निशानों पर आपको जो है कॉलर कटिंग कर देना है। अगर आप बहुत ज़्यादा चौड़ा कॉलर लगाते हो तो उससे भी अच्छा नहीं रहता है, ठीक है। अब देखिए इस तरीके से हम यहाँ पर गोलाई दे देंगे, कॉलर पर इस तरीके से गोलाई दें, ठीक है। जो भी चौड़ाई अगर आपको लग रही है तो हल्की सी कटिंग कर लें और यहाँ से देखिए ऐसे गोलाई दे देना है, कॉलर का शेप दे देना है हमें इसमें, बिल्कुल सोलह इंच का ही है। अब आपको क्या करना है, कोई भी कपड़ा ले लेना है बचा हुआ, तो कपड़ा मैंने ले लिया है, उस तरीके से रखना है, यहाँ पर सिलाई लगानी है। चलिए बना करके मैं आपको दिखाती हूँ। तो सबसे पहले यहाँ पर देखिए किनारे वाले साइड है तो किनारे की साइड आप रखें हल्का सा कपड़ा छोड़ते हुए, ठीक है। और उसके बाद ये बुकरम बिल्कुल सीधा रखकर ऐसे अब चला दीजिएगा यहाँ पर मशीन, ठीक है। अब ये पूरा परफेक्ट हो चुका है। अब क्या करना है, आपको यहाँ से कपड़ा जो भी आड़ा तिरछा है वो सीधा कर देना है और यहाँ से आप फोल्ड कर लीजिएगा कपड़े को, ठीक है। इतना आपको छोड़ना होता है। अब यहाँ पर आपको सिलाई करनी है अच्छे से। तो देखिए सिलाई यहाँ पर हो चुकी है। अब क्या करना है, जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा है वो आपको फोल्ड करना है। अभी मैं यहाँ पर जो है ये बुकरम हमारा हल्का सा लूज़ हो गया है, तो यहाँ पर मैं सिलाई लगा रही हूँ ताकि ये रुक पाए। अगर बुकरम आपका बिल्कुल ठीक ठाक है तब आप यहाँ पर सिलाई नहीं लगा सकते हो, ठीक है। अब आपको क्या करना है, कपड़े को इस तरीके से फोल्ड कीजिएगा ऐसे, और जो भी एक्स्ट्रा है वो कटिंग कर दीजिएगा। अब यहाँ से आपको सिलाई करना शुरू करना है। तो जैसे कि यहाँ से देखिए मैं सिलाई करूँगी, हल्का सा ये कपड़ा है यहाँ से छोड़ते हुए अंदर की साइड से ही मैं सिलाई कर रही हूँ, बिल्कुल किनारे से आपको सिलाई नहीं लगाना है। देखिए थोड़ा कपड़ा छोड़ते हुए आपको सिलाई लगाना है। अब यहाँ पर सिलाई आपको इस तरीके से लगाना है, ना ही बुकरम दबना चाहिए और बिल्कुल बुकरम के किनारे किनारे इस तरीके से आपको सिलाई लगानी है, ठीक है। बिल्कुल इसी के अकॉर्डिंग जैसे कि हमारा बुकरम है तो उसी के अकॉर्डिंग हमें सिलाई लगानी है और बुकरम पर बिल्कुल भी नहीं चढ़ानी है। अब यहाँ पर देखिए यहाँ तक हम सिलाई लगाएंगे तो ये जहाँ तक हमारा बुकरम दिख रहा है ना, तो वहीं तक हमें ये सिलाई करनी है, ठीक है।
ऐसे ही मैंने दूसरी साइड से सिलाई करना शुरू किया था। अब यहाँ से देखिए ये खुला इस तरीके से नज़र आएगा, ठीक है। तो अभी आपको क्या करना है, ये जो कपड़ा है तो यहाँ से आप सीधा कर लें, बिल्कुल इसी के अकॉर्डिंग ना कटिंग कर दें, हल्का सा छोड़ें और उसके बाद यहाँ से आपको कटिंग करना है और दूसरी साइड से भी बिल्कुल ऐसे ही कटिंग कर लेना है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर कट्स आप लगा दें ताकि ये फोल्ड होने में काफ़ी ज़्यादा ईजी हो जाए। तो इस तरीके से फोल्ड कर लेना है। अब फोल्ड करने के बाद आपको क्या करना है, इस पर प्रेस कर लेनी है। तो मैं आ गई हूँ अभी यहाँ पर, मैं करूँगी इस पर प्रेस। काफ़ी इजी तरीका हो जाता है प्रेस करने में और काफ़ी ज़्यादा फिनिशिंग भी आ जाती है, ठीक है। तो इस तरीके से प्रेस आप अच्छे से कर कर के रखिएगा। अब आपको क्या करना है, प्रेस अच्छे से हो चुकी है आपको। अब यहाँ पर क्या करना है, बिल्कुल इसी के अकॉर्डिंग आपको चौक का एक निशान लगा देना है और बाकी का जो कपड़ा बचता है तो हल्का सा मार्जिन छोड़ते हुए और आपको बाकी का कपड़ा कटिंग कर देना है। ये निशान जो हमने लगाया है यहाँ पर हम सिलाई लगाएंगे, ठीक है। तो चलिए अब मैं इसको आपको लगाना बताती हूँ। यहाँ से आप फोल्ड कर कर इस तरीके से सिलाई लगाओगे, ठीक है। यहाँ से एक्स्ट्रा मैं कटिंग कर देती हूँ। अब मैं आ गई हूँ मशीन पर। अब आपको क्या करना है, कॉलर लगाना है। तो सबसे पहले शर्ट ले लेनी है अपनी, ठीक है। और उस पर देखिए उल्टी साइड से आपको कॉलर लगाना शुरू करना है। ये उल्टी साइड है, ठीक है। और ऐसे हम यहाँ से ये कपड़ा फोल्ड करेंगे इस तरीके से और यहाँ पर रखेंगे ऐसे। और बिल्कुल जो हमने चौक का निशान लगाया है ना, वहीं आपको यहाँ पर सिलाई करनी है। काफ़ी ज़्यादा इजी हो जाता है ये। और कॉलर में आप कपड़ा जो है ज़्यादा ना लें, जैसे कि मैंने जितना लिया है कॉलर यहाँ पर निशान लगाने के बाद चौक का और हल्का ही मार्जिन मैंने यहाँ पर लिया है। तो इस तरीके से ही आप बिल्कुल फॉलो कीजिएगा, अच्छे से आपको कॉलर लगानी आ जाएगी, ठीक है। और काफ़ी इजीली आप लगा सकते हो कॉलर को। और वीडियो अगर ज़रा भी पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर से कर दीजिएगा। पूरा कॉलर आपको अच्छे से लगा लेना है। और जो शर्ट का कपड़ा है वो हमने गोलाई में कटिंग किया है गला, तो वो खिंचेगा और कॉलर जो है बिल्कुल सीधी है तो वो नहीं खिंचेगी। तो इसीलिए आपको जो है काफ़ी अच्छे से यहाँ पर लगानी है कॉलर को खींच खींच कर, बिल्कुल शर्ट का कपड़ा नहीं खींचना है, कॉलर को खींचना है, ठीक है। इस तरीके से कट लगाने के बाद ये देखिए फोल्ड होकर इस तरीके से आ जाएगी। यहाँ से कपड़ा इस तरीके से ऐसे फोल्ड कर दें, सारा ये अंदर की तरफ चला जाएगा, ये पलट कर ऐसे आ जाएगी। यहाँ पर आप सिलाई लगा सकते हो। यहाँ पर अच्छे से ये संभाल लें कपड़े को और यहाँ से देखिए सिलाई करना शुरू करना है। और इस तरीके से अब आप यहाँ पर सिलाई कर सकते हो, काफ़ी ज़्यादा इजी है। इस तरीके से पूरी कॉलर पर आपको अच्छे से सिलाई कर देनी है, ठीक है। अगर आप गोल वाला कॉलर कटिंग करना चाहते हो तो गोल भी कर सकते हो, बट इसमें भी कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं है। आप बिल्कुल बहुत ज़्यादा सिंपल तरीके से स्टाइलिश कपड़े बना सकते हो।
यहाँ से कपड़े को अंदर की साइड फोल्ड कीजिएगा, ठीक है। और यहाँ से देखिए इधर की साइड हम सिलाई को फोल्ड कर देंगे, ठीक है। और इस सिलाई को आपको ऊपर की साइड ऐसे लगा देनी है। अगर आपने हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया है तो इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हो, यूज़र नेम है unique design by naaz, या फिर आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप फॉलो ज़रूर से कीजिएगा। अब देखिए ये कॉलर अच्छे से लग चुका है, काफ़ी ज़्यादा फिनिशिंग के साथ कॉलर लग गई है, ठीक है। जो भी धागे वगैरह हैं वो कट कर दीजिएगा यहाँ से। और उसके बाद क्या करना है, अब इसमें देखिए बॉटम है तो इसको हम फोल्ड करेंगे, ठीक है। तो हल्का पहले किनारे वाला साइड हमें फोल्ड कर लेना है ऐसे, तो पहले सिंगल करना है उसके बाद डबल, तो काफ़ी फिनिशिंग के साथ ये बॉटम फोल्ड हो जाता है। काफ़ी इजीली ये हल्का बारीक हम फोल्ड करेंगे जैसे कि शर्ट में होता है उसी तरीके से। यहाँ से कपड़े को देखिए ऐसे कीजिएगा और ये फोल्ड होने के बाद उसके बाद अगेन आप इसको एक बार और फोल्ड करेंगे, तब ये काफ़ी फिनिशिंग के साथ फोल्ड हो जाएगा ऐसे, ठीक है। तो बॉटम अभी मैंने कर लिया है फोल्ड, ठीक है, इस तरीके से आया है काफ़ी ज़्यादा फिनिशिंग के साथ। अब आपको क्या करना है, इसमें स्लीव्स लगानी है। तो स्लीव्स जैसे कि मैंने ये देखिए कुछ कपड़ा ले लिया है और इससे हम बनाएंगे ताबीज़, तो हम अपने स्लीव्स पर ये लगाएंगे, ठीक है। और यहाँ से देखिए आपको सिलाई करना है अच्छे से, चौखूटी सिलाई मैं नोक वाली यहाँ पर नहीं लगा रही हूँ, आप ऐसे ही सिंपल वाली भी लगा सकते हो या फिर नोक वाला ताबीज़ भी बना सकते हो, जैसा आप चाहें उस तरीके का बना सकते हो। तो बिना बुकरम के ही मैं यहाँ पर बना रही हूँ। और उसके बाद ये आपको कट कर देना है और इसको सीधा कर कर आपको प्रेस कर लेना है, ठीक है। बहुत ज़्यादा ईजी है। दूसरा भी बिल्कुल सेम इसी तरीके से बना लेना है।
तो अभी मैंने इसको सीधा
सीधा कर लिया है और प्रेस कर ली है अच्छे से, ये बना करके हमने रख लिया है। अब आपको स्लीव्स लेना है उस तरीके से सेंटर पर बिल्कुल रख कर इसको इसके रखना है ऐसे आपको। और यहाँ से देखिए इतना आता है। अब ये आपको यहाँ से जहाँ पर हमने मोरी पर सिलाई लगाई होती है तो वहीं पर आपको दोबारा सिलाई लगा देनी है, इस कपड़े को रख करके इस तरीके से सिलाई यहाँ पर कर देनी है, ठीक है। अगर आप सेंटर करना चाहते हो तो आप सेंटर कर सकते हो, जैसे कि मैंने यहाँ पर कर लिया है। और उसके बाद ये कपड़े को आप उल्टी साइड से रखकर मोरी के साइड पर और यहाँ पर आप सिलाई लगा दीजिएगा, ठीक है। एक से दो बार यहाँ पर सिलाई अगर आप लगा देते हो तब ये रुक जाता है। और उसके बाद देखिए ये पलट करके इस तरीके से सीधी साइड आता है। यहाँ पर आप बटन वगैरह लगा सकते हो और अपनी स्लीव्स पर इसको अटैच कर सकते हो, ठीक है, फिटिंग लगाने के बाद। तो पूरा लुक मैं आपको दिखाती हूँ। तो देखिए पूरा लुक इस तरीके से आया है। इसको आप टॉप भी बोल सकते हो, शर्ट भी बोल सकते हो या फिर आप कुर्ती भी बोल सकते हो इसको। तो काफ़ी इजी तरीके से हमने ये बना ली है, स्लीव्स इस तरीके से आई हैं, ठीक है। और ये हमने यहाँ पर काज बना लिए हैं और बटन भी अटैच कर दिए हैं, बॉटम भी हमने अच्छे से फोल्ड कर लिया है। पास से मैं आपको दिखाऊँ, ये हमने रोज़ वाले जो है हमारे पास बटन है तो वो हमने लगा लिए हैं यहाँ पर, काज खुद ही घर पर ही बनाए हैं हाथों से। तो आप भी बिल्कुल इस तरीके से बना सकते हो।
या काज बनाने नहीं आते हैं तो आप बनवा सकते हो। ये था फाइनल लुक। अब दिखाते हैं कि पहना हुआ ये किस तरीके से दिखता है। तो पहनने के बाद भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा लुक देता है और गर्मियों में काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल है ये सलवार के साथ ये पहने। तो ये टुलिप सलवार है, अगर इसकी भी आप कटिंग एंड स्टिचिंग सीखना चाहते हो तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो फाइनल लुक मैंने आपको दिखा दिया है। अब कैसा लगा वीडियो प्लीज़ मुझे कमेंट में ज़रूर से बताएं। अब मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम, टेक केयर।